वाई गुरुजी का खाल्सा वाई गुरुजी की फते सिख चिंतन ते विचार कर देयां अज ये देख देयां के वातावर्न संबंदी गुरुबाणी विच बहुत ही उसारू विचारानू परगड़ किता गया बहुत सारे लोग आज दे युगविची महसूस कर देने के अनुवार्नमेंट दे संबंद वेचे बहुत वड़ी समस्या बनी हुई है उस दा एक्विलीब्रिम खराब हो चुका है आज जोदों गड़ी ली हो लर्श चुकी है अज ये सोचन ते मजबूर होए हैं एक वड़ा स्वाल बन गया है के मनुख ने एस इंबैलेंस एस असंतुलन दे विच्छ जो तर्ती हवा पाणी ते हूर सारियां सूर्जी शक्ती इन असारियां शक्तियां दे विच्छ जो ताल मेल है ओ कटन करके ग्लोबल वार्मिंग वर्गियां स्थितियां शुरू हो चुकियां मनुख ने अपनी मन मत नाड़ संसार पर दे विच्छ किसे न किसे तरीक के दे नाड़ वातावर नुगंद्रा कर लई प्लीट कर लई बहुत कोजे यतन कीते ने गुरूस नानिक साहिब ने बहुत समय पहला आज तों पांच सो साल तों भी वाद पहला इस संबंदी चेतना पैदा करनी कोशिश कीती सी उननों नजर आउदा होएगा के आउण वाड़े समय विच एस तरा नियास मस्यामा पैदा हो सगनी है ते उनने तर्ती पाउण पाणी देन रात रुत्ता ने तपदील हूण दा जो सिल्सला है उसनु मनुखी मन्दी संतुष्टी नाल भी जोड़या उदे नाल नाल मनुखी लोड़ां दे पक्तों भी एसनु परगड करनी कोशिश कीती असी साइंस दे आदारुते बहुत समाबाद इस तरह ली समस्या बारे जाएं इस तरह ली महत्ता बारे इस तरह ली सार्थक्ता बारे बड़ी देर बाद सुचेत होएं तो ज़दो गुरु नानिक साहिब ने बारा माराग तुखारी रचया उस वेड़े ओवखवख मी नियादे संबंद वेच जो तुम जिक्र करदेने उना नियारुटनादा मनुख दे माननार संबंद जोड़के वेखदेने एक अल कोई निरी संबालक नहीं असल वेच एस अदारुटे कहा जा सागदा है के मनुखी मन दा, मनुखी सेथ दा, मनुख दी रहनी बहनी दा मनुख दी जीवन, जीवन दा संबंद जो है ओ कुल कुदर्ती शक्तियां दे नार, कुल वाता वर्न दे नार, कुल अन्वार्नमेंट दे नार जुड़े हुए है गुरु नानिक साहिब सानु सुचेत कर देने के जो पाउन है ओ पाणी है तर्ती है ये सारिया शक्तियां मनुखली तुरिदा कम कर देने जदू एक केंदेने पवण गुरु पाणी पिता मातात अर्तमहत देवसरात दोई दाई दाया खेले सगल जगत ता निस्चत औरते सानु ए प्रताख हुंदे के उन्ना दे सामने आउनवाडे समय विच जेएसी नाचेतन रहे ता ये बैलन्स टुट सकता है इस तरह दी महत्ता इस तरह दी जो इंपार्टेंस है वक्ष वक्ष वतावर्नी शक्तियां दी ओजी विगड़ जावे ता मनुखले ही कातक हो साकता है आज जैसी वेखदेयां के सारी संसार दे उत्ते हवा भी गंदली हो चुकी है पाणी भी पलीत हो चुकी है इत्थों तक के दुनिया पर दे बहुत समती देश्यां दे विच पीन वाले पाणी दी काट पैदा हो गी है बोतला तो बिना पाणी पीना खतरनाक समझा जान लग पया है तरती हेटला पाणी जो किसे समय बड़ा साफ सुथरा समझा जान दा सी जेनू कुदर्ती तरते तरती जियां तयां दे विचों गुदर्दया हो यां पवित्तर रूप मिलदा सी ओ आज काल ओ पलीत हो चुके खास तरते पारत विचों बी पंजाब दे विचों ये देख जा सकत है के मैं द्रयामा नदियां ते वागदे पाणीयां दे विचों गलीज पानी पाणी पाके उन्हें दा नास मारे जा चुके है मनुक ने बहुत सारे सादने दे नाड़ हवानू भी घंदयां कीताय और पर चू कही देशियां दे विचेटों तक है कि ऑक्सीजन दी जो मिकदार चाहिए दी है ओ प्रापत नहीं हो रही है। गुरु साब ने सानु चेतन कीता है सी के ना कुदरती शक्तियां बारे जडियां सानु जीवन दान दिन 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 और यू नार नार तर्ती माण दे कोड़ू. खान पीनली, सारे आवस्टा प्राप्त कर देया. उननु उसी आपी गलीज कर देता है, गंदेकर देता है. उनने दे विच्य बहुंट सारी ईसर किसम دे त्धै उसी मला देता है. जिनन दे कारण अशी किसे भी तरह सोख नाल नहीं जीऊ सागदे बीमारियां दी परमारा है कैंसर वर गे मारू रोग इना कारना करके फैल रहे है और महामारियां दुनिया दे विच मनुख नू तबाह करन वाड़े पासे नू तुरियां हुई है मनुख ने गुरू साहबान वर गे चिंतका दी बाणी तों प्रेरना लैन दे था जदों बेप्रवाही किती है ता वेख सागदेयां के नतीजे बड़े कातक निकलन वाड़े ने अशी जे आक्सीजन दी गल करिये ता आक्सीजन सानू रुखा तो मिल दी है अशी तर्ती मादी बुकड़नू ओस दी गोदनू रुखा तो खाली कर देता रुख तर्ती पुत्तर ने और रुख लगा तार लंगर ने सदीवी लंगर रसियों ननू कैसाख देया उना तो जीव जानतू पांची और बहुत सारे कीडे मकाड़े भी जेंदगी प्रापत कर देने अपनियां लोडां पूरियां कर देने कर देने